तो गाइज स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल SCIENCE MAHAL। तो मेरे प्यारे भाई, आज का जो टॉपिक है ना वह है आपको सजीव में गति, सजीव में गति, सजीव में प्रजनन और सजीव में वृद्धि और सजीव में पोषण और सजीव में उत्सर्जन। तो मेरे प्यारे भाई, सबसे पहले तो मैं आपको यह क्लियर करता हूँ, अगर आपको कुछ भी नहीं आएगा समझ में तो आप वीडियो के नीचे ना कुछ भी लिख कर जा सकते हैं। ओके, तो आज मैं जो बतलाऊंगा अगर आपको नहीं समझ आएगी तो आप वीडियो के नीचे ना कुछ भी लिख कर जा सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट होता है और स्टार्ट करने से पहले भाई का नाम जान लीजिए, मेरा नाम है पप्पू, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं हम कि यार यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, सजीव में गति। क्या लिखा हुआ है, सजीव में गति। तो सबसे पहले जानना तो यह ज़रूरी होता है कि यार हमारा जो सजीव होता है ना वह आपको क्या होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सजीव लिखा है। तो यहाँ पर आप देखिए कि यहाँ पर जो दिख रहा है वह क्या है। तो यहाँ पर आपको बहुत ही मतलब आसानी से देखने को मिल रहा होगा कि यार लिखा क्या हुआ है, सजीव, ठीक है। तो यार सजीव जब लिखा हुआ है तो सजीव का कुछ ना कुछ तो परिभाषा होगा। तो मैं आपको सबसे पहले यह तो क्लियर कर ही दे रहा हूँ कि सजीव यार जिसमें जान हो, यार जिसमें जान हो और जो भोजन बनाता हो, जो खाता हो और जो चलता हो और जो मतलब घर में रहता हो, मतलब जिसमें जान हो। तो यार अगर इसका परिभाषा देखा जाए तो कुछ इस प्रकार की है, आप देखने का प्रयास कीजिएगा। तो यहाँ पर आपके सामने परिभाषा है कुछ इस प्रकार की है। यह किस चीज़ का परिभाषा है तो आपको याद रखनी है सजीव का। किस चीज़ का है तो आपको याद रखनी है सजीव का। बहुत ही मैंने मतलब सिंपल यहाँ पर परिभाषा है। तो यहाँ पर आप सजीव का देख सकते हैं, कह सकते हैं जीवित, जीवित को हम सजीव कह सकते हैं। यार प्राणी उसको भी कहते हैं जो जीवित होते हैं और जीवधारी उसको ही कहते हैं जो जीवित होते हैं और जिसमें बस जीवन हो, बस इतना समझिए कि जिसमें जीवन हो, या अगर इससे भी नहीं समझते हैं तो जिसमें और समझिए कि जो भोजन बनाता हो, जो भोजन बनाता हो, या हम थोड़ी सी इसको पेन ना पीला ले लेते हैं और थोड़ी सी, हाँ, तो जो भोजन बनाता हो और इसके बाद जो चलता हो और जो बढ़ता हो। अब बात आती है क्या बढ़ता है, यार जब छोटे थे तो क्या बड़े होते हैं? जी हाँ, वह सांस लेता है, जो जन्म देता है, जो भोजन खाता है, जो उत्सर्जन करता है, या जिसका वास स्थान हो या घर रहने, उसका रहने का घर हो, तो यार उसको ही हम कहते हैं सजीव। यार एक बात बताओ, आपके घरों में ईंट है, क्या ईंट को आप खाना खिलाते हो? ईंट क्या खुद से एक जगह से दूसरे जगह जाता है? नहीं ना। ईंट जो होता है क्या एक जगह से दूसरे जगह जाता है? नहीं जाता है। तो मेरे प्यारे साथी, हमारा जो सजीव होते हैं ना, वे आपको जिसमें जान होता है, जो सांस लेता हो, ठीक है। अगर आपको सजीव का परिभाषा अगर लिखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर वीडियो रोककर लिख सकते हैं। तो आज ही हम सबसे पहले तो सजीव को तो जान लिए। सजीव तो जानने के बाद अब जो टॉपिक है वह क्या है, सजीव में गति। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, और थोड़ी सी इसको छोटा करते हैं।
तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हम सजीव के क्या कर लिए, हम यहाँ पर सजीव का बात कर लें कि यार सजीव आखिर होता क्या है। तो सजीव आपने आपने अभी भी देख ही लिया है। अब हम समझते हैं गति, कि अब ये गति होता क्या है। तो अब यह गति होता क्या है आप यहाँ पर देख सकते हैं। अरे यार बहुत ही मतलब कह सकते हैं ना सिंपल तरीके से आपका भाई बतलाया। तो आप यहाँ पर देख सकते हो यार कि यार गति क्या होता है। तो जो एक जगह से दूसरी जगह जाता हो या चलना फिरना घूरना, यार चलना फिरना घूरना क्या कहलाता है गति। आप वैसे नहीं समझ पाइएगा तो आप समझिए, जैसा कि मानिए कि आप एक शेर हो, जैसा कि आप मानिए कि आप एक शेर हैं और शेर हैं तो खाने के लिए दूसरे जंतुओं को आप मारते ही हैं, मारते हैं ना। अगर आप शेर हैं तो आप दूसरे जंतुओं को खाने, अपना पेट भरने के लिए आप दूसरे जंतुओं को मारते हैं। तो क्या दूसरे जंतुओं को मारते हैं तो आप क्या दौड़ते हैं? तो यार दौड़ते हैं, माना कि आप यहाँ पर हो, आप यहाँ पर हो तो यार दौड़ कर यहाँ पर तो जाते हो ना। हम्म? तो यार एक जगह से दूसरे जगह गए तो यार शेर जो होता है बहुत दौड़ता है या चीता होता है, ये सब जो होते हैं वे आपको दूसरे जगह मतलब जंतुओं को मारकर ये खाते हैं। तो यार जाता है तो वो चलता है ना, तो एक जगह से दूसरी जगह जाता है ना, तो वह उसका चलना फिरना आपको गति कहलाता है। तो मेरे प्यारे साथी, अब आपको गति समझ आई आई कि नहीं आई, आप वीडियो के नीचे यार ज़रूर लिखना। तो अब हम समझते हैं गति का परिभाषा आपके सामने यह है और आप लिख लीजिएगा। तो आगे हम समझते हैं कि आगे और क्या हम समझने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आगे हमको समझना है। थोड़ी सी यहाँ पर मैं आपको यह क्लियर कर दे रहा हूँ कि अब हम क्या समझ सकते हैं। हम्म। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सजीव में हमने गति देख लिया है। तो अब बात आती है और थोड़ी सी हम पेन की कलर चेंज करते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सजीव में गति तो हमने देख ही लिया। अब बात आती है सजीव में प्रजनन। तो जैसा कि आप सबको यहाँ तक सजीव पता है और ये में सजीव पता है, यानी सजीव आपको पता है, ये भी पता है, ये भी पता है, सजीव पता है। अभी हम ये सब बात करेंगे, सजीव तो पता ही है, सजीव पता ही है। अब हम बात करेंगे प्रजनन, वृद्धि, पोषण और उत्सर्जन। तो चलिए शुरुआत करते हैं। हम यहाँ पर थोड़ी सी इसको क्लियर करते हैं, थोड़ी सी हम इसको क्लियर करते हैं प्रजनन को। तो हम प्रजनन से शुरू करते हैं, ठीक है। हमने गति को तो देख ही लिया, चलना फिरना आपको कहलाता है गति, क्लियर। तो अब हम समझते हैं यार प्रजनन आखिर होता क्या है, समझना क्या है प्रजनन। इसके बाद हम समझेंगे वृद्धि और पोषण और समझेंगे उत्सर्जन। तो आप देखते रहना यार, आपको बहुत ही मतलब बारीकी से समझाने वाला हूँ, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो यार भाई को सपोर्ट करना, क्योंकि छोटे चैनल को एक एक सब्सक्राइब की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अब समझना क्या है प्रजनन। तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है परिभाषा, जो जन्म देता हो। जैसा कि आप सबको पता है, आप भी, आपके भी एक माता पिता हैं और गाय के भी एक माता पिता होते हैं और अन्य जंतुओं के माता पिता होते हैं। जैसे चूजा का एक माता पिता एक क्या होते हैं, कह सकते हैं मुर्गी होते हैं। उसी प्रकार हमारा भी एक क्या है माता पिता है, तो आपका भी माता पिता है। तो यार जो जन्म देते हैं ना, वही आपको कहलाता है प्रजनन।
तो प्रजनन आपको समझ में आई कि नहीं आई? कहने का मतलब है, जैसा कि आप सब जानते हैं, हम भी एक मनुष्य हैं और आप भी एक मनुष्य हैं, क्लियर। तो यार जैसा कि आप सबको पता है कि यार हमारी जो माताएं होती है वो बच्चों का जन्म देती है। तो जब बच्चों का जन्म देती है तो यार वो अपने ही समान ना बच्चों का जन्म देती है। तो जो मातारी अपने ही समान बेटों का जन्म देती है तो वह आपको कहलाता है यार प्रजनन। प्रजनन आपको आई कि नहीं आई कि हम कह सकते हैं सभी जंतुएं तथा पौधे, यानी कोई पौधा हो या कुछ भी हो, अगर वह अपने ही जैसा यार पुत्र का पुत्र या पुत्रियां का जन्म देता हो तो वह आपको कहलाता है प्रजनन। मेरे प्यारे साथी, क्या यहाँ तक आई कि नहीं आई? तो प्रजनन आपको समझना क्या है, जो जन्म देता हो ना वह आपको कहलाता है प्रजनन, ठीक है। तो यहाँ तक की बातें आपको आ गई होगी। तो अब हम समझते हैं कि और हम क्या सीखने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अब समझते हैं हम वृद्धि। यार अब वृद्धि होता क्या है? तो जैसा कि आप सबको पता है कि अभी आप बोल रहे हैं, क्या जब आपको जन्म हुआ था तो क्या आप बोलते थे? बोलते थे पर चिल्लाते थे, ठीक है। जैसे हमसे अभी बात कर सकते हैं, क्या आप छोटे थे तो क्या आप बात कर सकते थे? नहीं ना। तो यार जब छोटे थे, माना कि हम एक एक ठोप के मतलब यहाँ पर देखिए, एक जब आप इतने ठाके थे तो क्या आप बोलते थे? नहीं ना। आप धीरे धीरे आप बहुत बड़े हो गए हैं। तो यार जब छोटा पेड़ होता है तो वह धीरे धीरे बढ़ता है। तो अगर पेड़ छोटा से बड़ा हो गया तो वह आपको कहलाता है वृद्धि। उसी प्रकार हम छोटा से बड़ा हुए हैं तो वह आपको कहलाता है वृद्धि, ठीक है। तो वृद्धि क्या होगा कि हम जब छोटा थे तो छोटा से बड़ा हो गए ना, तो छोटा से बड़ा होना यार कहलाता है वृद्धि। ये बातें आपको समझ आई कि नहीं आई? अगर समझ आई हो तो यार लाइक करना, और हम आगे की बातों को देखते हैं कि आगे हम क्या-क्या चीज़ों को सीखने वाले हैं। तो यार यहाँ पर देख सकते हो लिखा क्या हुआ है। तो यहाँ पर देखिए लिखा क्या हुआ है, पोषण। अब बात आती है यार पोषण क्या होता है। तो जैसा कि आप सबको पता ही है कि हमारे घरों में खाना खान खाते हैं तो रो, एक रोटियाँ या दाल चावल कुछ भी लेते हैं। तो दाल चावल रोटियाँ जब हम खाते हैं तो खाना जब हम खाते हैं तो खाना खाना कोई भी हम खाना लेते हैं और उसको ही खाना मतलब कह सकते हैं थाली में से मुंह में जाना और पेटों में रहना खाना आपको क्या कहलाएगा, पोषण। यानी हम कोई भी चीज़ खाते हैं ना वह आपको कहलाता है पोषण। अगर आप कुछ भी खाते हैं ना तो वह कहलाता है आपको पोषण। यार यहाँ तक कि बात आपको आई कि नहीं आई? तो समझना यह ज़रूरी है कि यार पोषण होता क्या है। तो बस आपको याद रखनी है कि हम कोई भी चीज़ खाते हैं तो यार यहाँ पर वही आपको कहलाता है पोषण। यानी यहाँ पर परिभाषा लिखा क्या हुआ है कि खाना खाना पोषण कहलाता है। तो यार इससे भी अगर सिंपल परिभाषा देखा जाए तो यार कैसे, आखिर कैसे देख सकते हैं इतना छोटा परिभाषा। तो यार पोषण का मतलब यही होता है, खाना को खाना आपको पोषण कहलाता है। यार यहाँ तक की बातें आई कि नहीं आई, ठीक है। तो आगे की बातों को हम देखते हैं कि आगे हम क्या-क्या चीज़ों को यहाँ पर देखने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखा क्या हुआ है। तो अब हम समझते हैं यार उत्सर्जन होता क्या।
तो यार जैसा कि आप सबको यहाँ पर आसानी से पता है, आपको यार जैसा जैसा कि मतलब सुन सुनकर कपार दुख गया होगा, तो आप लोग को यार पता ही होगा कि उत्सर्जन होता क्या है। तो आप सबको पता ही है कि हम जब खाना खाते हैं तो खाना खाते हैं तो यार कभी पेट में रखते हैं। देखो यार मैं जब समझाता हूँ ना तो सीरियसली समझाता हूँ, अगर आपको नहीं समझ आएगी ना तो आप वीडियो के नीचे कुछ भी लिख देना यार। उत्सर्जन क्या होता है, जब आप खाना खाते हो तो यार खाना खाते हो तो क्या आप पेट में ही रखते हो? नहीं ना। तो यार कोई भी खाना खाते हो तो यार पेट में नहीं ना रखते हो तो यार उसको निकाल देते हो, निकालते हो ना? जी हाँ निकालते हो, कमेंट करके बताना। तो यार हम जब खाना खाते हैं तो हम पेट में नहीं रखते हैं, तो खाना को यार मतलब हमारे पेट से बाहर निकालना यह आपको कहलाता है उत्सर्जन। अगर आपको यहाँ तक भी डाउट है तो आप यहाँ पर परिभाषा देख सकते हैं कि कोई भी चीज़ को छोड़ना, यार कोई भी चीज़ है उसको हटा दो, घर से बाहर निकाल दो, यानी हटाना, हाथ धोकर बैठना, कोई भी चीज़ है उसको हाथ धोकर हटा दो, बैठ यार बहुत ख़राब चीज़ थी, ठीक है। तो उत्सर्जन का मतलब यही होता है कि यार गंदे पदार्थ को यार बिक देना, ठीक है। तो यार यहाँ तक भी कोई डाउट है तो आप वीडियो के नीचे लिख सकते हैं, और आपका ही बना है SCIENCE MAHAL चैनल जो हमेशा आपका साथ देगा। तो हमसे जुड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट टाइम और नेक्स्ट वीडियो के साथ, तो बने रहें और जुड़े रहें। Bye bye, take care, best of luck. तो बनिए और क्या होता है आगे देखते चलिए।